तो फ्रेंस फिसे स्वागत एक नहीं वीडियो में फ्रेंस इस वीडियो के अंदर बात करने बलाओं किस तरीके से आप अपने फोन में जो कि यह contact number को आप easily save कर सकते हैं वो भी आप अपने Gmail ID के अंदर तो friends आपने टाइटल में तो देखी लिए होंगे तो friends चलिए होंगे तो friends चलिए चुरू करते हैं जानते हैं step by step आगे बढ़ने से पहले चैनल पर पहले आए तो चैनल को like, share and subscribe करना मत बुलीगा साथ मैं गंटी का options देखेगा इस पर click करेंगे इस पर click करने के बाद आपको यहां पर जो भी नाम है उसको यहां पर लिखके यहां पर done पर click करते हैं ठीक है और एक तो यह तरीका हो गया और friends यहां से आप Gmail ID का options आ जाएगा यहां पर जैसे इस arrow पर click करेंगे तो यहां पर बहुत सारे जो done पर click करेंगे तो सिता Gmail ID में so होगा मतलब save हो जाएगा ठीक है यह तो था एक options और friends कई लोग का सवाल यह होता है कि माल दीजिए कि उसने जो पहले incoming call आया गया हुए जैसे कि आप दे सकते recent call है आया गया दोनों call है ठीक है तो उसको कैसे save करेंगे उसके लिए यहां पर arrow लिखेगा इस पर click करना है click करते ही आपको new contact number पर click करना है और वह सही same method यहां पर खुल के आजाएगा और यहां से आपको अपना Gmail ID सेलेक करने है या फिर SIM ठीक है और उसके बाद आपको done पर click कर देना है और यहां पर एक और options मिलता है photo का photo आप इस पर click करेंगे तो यहां और जैसे उस पर लगाएंगे तो आपका photo लग जाएगा तो आप देख सकते हैं यहां पर मेरा photo लग चुका है यहां पर Gmail ID में save हो चुका है मान दीजिए यहां पर मेरा Gmail Google account अभी add नहीं इस विए से यहां पर Gmail ID show नहीं हो रहा है वरना हो जाता और इस पर click करेंगे तो यह